हेलो फ्रेंज वेलकम टू वाइफा स्टेडी चेंजिंग दा वी ओफ लेंग स्वागत है आप सभी का इंडिया की नंबर बन स्टेडी चैनल वाइफा स्टेडी पर तो घाइस जैसे कि आप सबी लोग को मालूम है कि मार्च के जो लास्ट वीक है उसके अंदर आपका दोस्त के मीन्स का एक्जाम है जो की होने वाला है और उसके लिए दोस्तों एक बहुत ही इंपोर्टेंट बैच है जो कि मैं आप लोग के लिए लेकिया आने वाला हूं जो कि है दोस्तों करेंट अफेर्स का जैसा कि आप सभी लोग को मालूम है दोस्तों कि कोई भी बैंकिंग का exam हो current affair का जो weightage है न वो आपको दोस्तों maximum है जो कि आपको देखने को मिलता है जैसे कि आप सभी लोग को मालूम है दोस्तों कि 40 marks है और इतने ही question है जो कि आपको देखने वाले हो इस exam के अंदर और उसके लिए मातर आपको दोस्तों 25 मिनिट है जो कि आपको मिलता है सबसे सिंपल और सबसे जादा कम दिमाग जो है वह आपको इसी में लगाना पड़ेगा और यहां पर आपके majorly majorly दोस्तों question जो है वह easily solve हो जाएंगे किस तरीके से history के concept से current affair के सवाल पुछे जाते हैं जोग्रफिक के concept से current affair के सवाल पुछे जाते हैं पॉलिटिकल साइंस और नैशनल इस्यू इंटरनाशनल हो कोई पस अभी issue हर एक news को दोस्तों हम लोग क्या करेंगे correlate करेंगे और फिर क्या करेंगे दोस्तों इसको देखने वाले हैं तो अगर आपको मालूम है दोस्तों कि अगर आपको exam देना है means का तो इससे best आप मौक को आपको मौका नहीं मिलेगा और आप बहुत अच्छी preparation है जो कि आप कर सकते हैं दो मार्च से दोस्तों यह बैच है जो कि आपके लिए शुरुवात हो रही है नियर्बाइब 15 क्या असपास classes है जिसके अंदर हम बहुत अच्छी preparation करेंगे नियर्बाइ नियर्बाइ तीन से चार मैने का दोस्तों मैं आपको current affair है जो कि करवाऊंगा और इसके बाहर आपको question देखने को नहीं मिलेंगे guys एक बात और यहां पर आती दोस्तों आप बोलोगी sir जब एक मैने का ही एक course है तो हम एक मैने का subscription है जो कि ले सकते है guys आपकी बात बिल्कुल सही है आप एक मैने का subscription भी ले सकते हो अगर आपको एक current affair batch है जो कि join करना है तो लेकिन अगर आप सच में dedicated banking aspirant हो अगर आप सच में banking का exam निकालना चाहते हो तो guys serious हो के जो है न वो 6 month का या फिर 12 month का जो है न वो subscription लीजेगा आपको बहुत सस्ता लेड़ेगा और इसके अंदर आप जितने भी banking के exam आने वाले हैं या फिर कोई भी exam है जैसे कि SBI हो गया एलाइसी का भी विकेंसी आ गई है साथ में आपका यह तो ही आने वाले टाइम पर वापस आए भी पीएस पीओ आएगी चाहे कोई पीओ हो चाहे कोई क्लेरिकल का exam हो सारे exam की तैयारी complete course के साथ में test series है जो कि आपको दोस्तों करवाई जाएगी और अच्छा मौका है कि आप एक साल का subscription यहां पर ले लो अगर आप एक साल का ले लोगे या छह मैने का ले लोगे तो आपको सोचने की जरूत नहीं है कि banking exam selection होगा की नहीं होगा आप सरी follow करिए regular पढ़ाई करिए selection 101% हो जाएगा समझ गया मेरे course की बात करें तो मेरे course के लिए आप वैसे एक मैने exam में जो current affair पढ़ाई है वह याई है चाहिए जो मैचों ने दिया है आप उनसे पूछिए और मात पर थोड़े से मैनत के अंदर यानि कि मैं आप से तरी 15 गंटे माग रहा हूं 15 गंटे के अगर आपको यहां पर बहुत अच्छे नंबर मिल रहे है तीस परतिस तो कहां इसा नहीं है guys कि आपको 3-4-3 मेरी classes मिलेगी समझ गए अगर आप में मालिज़े 6 मैने का या 12 मैने का या 1 मंथ का कोई सा भी subscription लिया है तो आपको दोस्तों मेरी classes तो आपको मिलेगी मिलेगी समझ गए लेकिन आपको जो अपनी team AVP है उनकी भी मिल जाएगी ठीक है इसके अ मिल जाएगी समझ गए जोईन के से करना है आपको पताएता हूं आपको करना क्या है अनक्याइड में लेंगे डाउनलोड करनी है गुगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करके उसको ओपन कर लिजे उपन करने के बाद आपको अपना गोल सेलेट करना है जैसे कि आपने जो अपन परसेंट और सभी सब्जेक्ट की सारी क्लासेस आपको मिल जाएगी ठीक है बैंक कहा पर है दोस्तों यह रहा बैंक तो बैंक सलेक्ट कर लिजेगा फिर उसके बाद मैं प्लस पर जाईएगा फिर सब्सक्रिप्शन पर जाईएगा यहां पर आपको संसे क्या पर यहांप पर एक मेना तीन मेंट शह मेने बारह मैने का उप्शन मिलेगा गाई तो अगर आप सच्छ में डेडिकेट इस्ट्टेट इस्टै वाब एक्जाम करना जाते हैं सच में तो बारह मेने कर जिए ले लिजीगा और अगर आपको स्रीफ और स्रीफ मतलब है आरब एसिस्टेंट में से तो आप एक मेने का भी ले सकते हैं जो कि आपको अजार डेड़ अजार रुपय के असपास पढ़ने वाला है रैफल को लगा दीज कॉंटेंट है और काफी अच्छी क्लास जो कि यहां पर करने पार है ठीक है गाइस चलिए थैंक यू गुडबाई और आव डाइस देव